नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग आपको दिखाएंगे कि किर्लोस्कर का ये जो पंप है हमारा हाफ HP का shallow well jet pump बोलते हैं इसको, और ये है 1 HP का, जो हमने हाफ HP से 1 HP क्यों कन्वर्ट किया और हमारा जो पहले वाला पंप था उसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसके चलते ये इस वीडियो पर बने रहें, आगे आपको बताएंगे। सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो कैसे जानिएगा, और हाँ, ये घंटी का बटन ज़रूर दबाइएगा, ना तो आने वाला वीडियो ज़रूर आप मिस कर जाएंगे। देखिए ये क्रॉम्पटन का बॉक्स है और मैंने किर्लोस्कर का पंप मंगाया है 1 HP का। पहले भी जो हमारा पंप लगा हुआ था shallow well jet pump जो बोलते हैं वो किर्लोस्कर का ही था, और क्रॉम्पटन का मैंने मंगाया था, जिसका आप देख सकते हैं प्राइस जो है 12,000 कुछ रुपये का MRP है। ये अप्रॉक्सीमेटली 10,000 के करीब में आता है। किर्लोस्कर का जो है वो 800-900 रुपया इससे ज़्यादा पड़ता है। तो पहले मैंने आपको क्रॉम्पटन का ही मंगाया था, मगर उसको चलाने के बाद थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम लगा, तो मुझे लगा कि किर्लोस्कर काफ़ी दिनों से यूज किया था, क्योंकि पहले वाला जो मैं मोटर था वो 8-9 साल पुराना था और काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया, तो इसलिए मैंने फिर वापस बदल कर किर्लोस्कर का ही 1 HP का मोटर जो है मंगाया। तो ये जो आपके सामने है किर्लोस्कर का 1 HP shallow well jet pump है। और इसका इंस्टॉलेशन के लिए एक लकड़ी का टुकड़ा हम लोग ले लेंगे, अप्रॉक्स 1 फीट का बाय 8 इंच का। और इसका जो भी होल होता है नीचे बेस में, उसको लकड़ी के ऊपर रख के पेंसिल से चिन्ह लगा देंगे, क्योंकि इसमें हमें नट बोल्ट फिट करना है। ये लगाने से ये बेनिफिट होता है कि जो मोटर है उसमें वाइब्रेशन कम होता है, एक बेस तलिया उसका मिल जाता है, तो जो मोटर जो है इधर उधर नहीं होगा, क्योंकि इसको तो हम लोग कहीं पर माउंट कर नहीं रहे हैं। तो लकड़ी पर ड्रिल के सहायता से जहाँ जहाँ हमने मार्क किया था वहाँ पर होल कर लेंगे। 4 होल इसमें कर लेंगे, जिससे ये अच्छी तरह से नट बोल्ट से टाइट हो जाए और इसका जो बेस है वो हिले ना, क्योंकि जब मोटर स्टार्ट होता है तो वाइब्रेशन ज़्यादा होता है। पीछे की तरफ से हम लोग देखिए थोड़ा सा बड़ा होल को टिप एक है ये कि थोड़ा सा बड़ा कर दें तो जो हमारा नट बोल्ट है उसका जो सर है, सिरा जो है वो अंदर की तरफ चल जाएगा लकड़ी में, जिससे कि लकड़ी जो है वो ज़मीन पर एकदम चिपका हुआ रहेगा, उठा हुआ नहीं दिखेगा। इसलिए हमने पीछे से थोड़ा सा बड़ा उसका होल किया है। अभी हमने होल कर दिया है। अब इसमें हम लोग नट बोल्ट को डाल देंगे और उसके बाद मोटर को रख के फिक्स करेंगे। मोटर का जो है वेट काफ़ी होता है, क्योंकि इसका आगे वाला जो पोर्शन है पंप का वो पूरा मेटल लोहे का कास्ट से बना रहता है, तो काफ़ी वजन होता है इसका।
और किर्लोस्कर के साथ में मेरा खुद का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। पहले वाला जो पंप था वो हाफ HP था और ये 1 HP लगाने का मोटिव यही है कि जो मेरा छत पे जो है हमारा 1-1 हज़ार लीटर का 2 टंकी लग गया है। हाँ, तो एक जो हाफ HP का था उसमें जो प्रेशर भी काफ़ी कम हो गया था और जो मोटर है उसका वाइंडिंग जल चुका है। तो हमने सोचा कि फिर अचानक से जल गया तो इसमें चेंज करने का माइंड में था कि 1 HP लगा लेंगे तो दोनों टंकी जल्दी भर जाएगा पानी, और तब तक स्पेयर में उस मोटर को भी हम लोग बना के रख लेंगे। कभी अगर इस मोटर में कोई प्रॉब्लम आती है तो हमारे पास एक स्पेयर मोटर रहेगा, पंप रहेगा, जो हम लोग लगा कर फिर वापस उसका यूज कर लेंगे, क्योंकि अचानक ये बनने में भी 1-2 दिन का टाइम लग जाता है, तब तक पानी का दिक्कत हो जाए, इसलिए हमने एक उसको स्पेयर में रख लिया है। देखिए ये आगे में जो इसका सक्शन पोर्शन होता है इसमें एक रिटर्न वाल्व लगा रहता है और एक हमारा जो हैंडपम्प है वहाँ पर भी रिटर्न वाल्व रहता है। एक टिप यही है कि आप चाहे तो ये वाला रिटर्न वाल्व को खोल के हटा सकते हैं। इससे हटाने से क्या फ़ायदा होगा कि आपका जो प्रेशर है पानी का वो बढ़ जाएगा, क्योंकि एक ही कनेक्शन में दो दो रिटर्न वाल्व लगाने से प्रेशर थोड़ा कम हो जाता है। क्योंकि एक मोटर में रिटर्न वाल्व होता है कि इसमें का पानी वापस ना जाए, कि जब भी स्टार्ट करे तो पानी इसमें हमारा पंप में भरा रहे और ऊपर की तरफ लिफ्ट कर दे। मगर जब हमारा रिटर्न वाल्व जो चापाकल के पास में लगा हुआ रहता है तो वहाँ से पानी नीचे नहीं जाएगा, तो ऑटोमेटिकली मोटर में पानी रहेगा। इसलिए हमने कहा कि एक आप रिटर्न वाल्व हटा देंगे तो मोटर का जो प्रेशर है वो बढ़ जाएगा। अभी इसमें हम लोग FT जो MT आता है ये CPVC में ये लगा लेंगे। और इससे क्या होगा कि इसको एक तरफ में इसमें एक थ्रेड होता है और एक तरफ में UPVC pipe लगाने का होता है। ये 1 इंच का पाइप इसमें लगेगा। ये देख सकते हैं दोनों मोटर मैंने सामने रखा है, देखने में सिमिलर लगता है, देखने में एक ही जैसा लगेगा, मगर 1 HP और हाफ HP में डिफरेंस है, वजन में अंतर आता है और पानी का जो प्रेशर है उसमें भी डिफरेंस आता है। प्राइस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ये 1000 से 1500 का ही डिफरेंस होता है इसका प्राइस में, हाफ HP और 1 HP में। मगर प्रेशर में और पानी का प्रेशर बढ़ जाता है, इससे लिफ्टिंग पावर बढ़ जाता है और सक्शन जो होता है उसका भी कुछ रेंज बढ़ जाता है। अभी देखिए हमने क्या किया है कि इसका सक्शन और डिलीवरी दोनों में यूनियन लगा दिया है। यूनियन लगाने का बेनिफिट ये है कि कभी भी हमको मोटर अगर खोलना हो, देखिए काफ़ी कम स्पेस में मोटर हमारा लगा हुआ है, बहुत कंजस्टेड है, तो कभी भी मोटर को खोलना है ना तो आसानी से खोल के अलग किया जा सकता है। कभी जैसे हमारा मोटर जल गया तो हम इसे आसानी से बिना प्लम्बर की सहायता से भी खोल कर इसे वापस बनने दे सकते हैं। तो हमने दोनों में यूनियन लगा दिया सेम साइज में कि कभी भी हमें अगर मोटर हटा कर चेंज करना पड़े तो आसानी से हमने दूसरे मोटर को रिचेंज कर सकते हैं, हम दोनों को रिप्लेस कर सकते हैं एक दूसरे से। मान लीजिए ये ख़राब हुआ तो उसको लगा दिया, उसको वो ख़राब हुआ तो वो लगा दिया। देखिए अभी हमने स्टार्ट किया है, ये हमारा 1 HP का जो पंप है उसका प्रेशर है। ये हमारा जो
Thank you for watching my channel.